नमस्ते और ओम शांति आप सब श्रोताओं को। आपको स्वागत है आपके ही चैनल पर see the soul the truth lies within. और आज के ईश्वर वरदान में जाने से पहले जो लोग इसको इंस्टाग्राम में सुन रहे हैं या अगर आप ट्विटर पर सुन रहे हैं तो आपको ये लिंक दिया जा रहा है नीचे डिस्क्रिप्शन पे, जो कि आपको लेके जाएगा यूट्यूब के चैनल पर। उस यूट्यूब के चैनल पर आप जहाँ पर जाकर के रिलेशनशिप्स के बारे में खान पान के बारे में, सोने के बारे में, डाइट के बारे में, फूड हैबिट्स के बारे में, चेयर पर बैठकर योगा कैसे करना है, फ्लेक्सिबिलिटी, सब कुछ जान सकते हैं। तो देखें आज के वरदान में दो सौ बारहवें दिन के ईश्वर वरदान में परमात्मा पिता में कहते क्या हैं। बाबा कहते हैं अपने भाग्य और भाग्य विधाता, भाग्य विधाता हो गया परमपिता परमात्मा, और अपना जो भाग्य दिया है परमात्मा ने, जो राज खोला हमारे लिए, उसको ध्यान दें कि गुण गाने वाले सदा प्रसन्नचित्त भवा। सदा प्रसन्न होने के लिए छोटी छोटी बातें आती हैं जीवन में, ऊंच नीच होती है जीवन में, लेकिन अगर ये स्मृति में रहे कि भाग्य विधाता ने मेरा भाग्य कैसा बनाया हुआ है, मुझे भाग्य में आगे क्या मिल रहा है, कलयुग की समाप्ति के बाद में मैं कहाँ जाने वाली हूँ आत्मा, और फिर सतयुग में कैसे आने वाली हूँ, ये सब कुछ याद रहे तो छोटी छोटी बातों में, छोटे छोटे मन मुटाव में हम फंसेंगे नहीं। तो बाबा कहते हैं, विस्तार में देखें, सभी ब्राह्मण बच्चों को जन्म से ही ताज, ब्राह्मण मतलब कि जो भी ब्रह्मा कुमारीज में, ब्रह्मा कुमार कुमारीज, जो कि एडम परमात्मा ने जो डायरेक्शन दी है, गाइडेंस दी है आदम को या ब्रह्मा को, उनके आचरण में चलने वाले, तभी कहते हैं ब्रह्मचारी, ब्रह्मा के आचरण में चलना। आचरण मतलब सिर्फ ये नहीं कि आपने सेलिबेसी रखी हुई है, आचरण में चलना मतलब सोच से लेकर के देखने के तरीके से लेकर खान पान के तरीके से, सुनने के तरीके से, चलने के तरीके से, हर चीज कर्म कैसे करना है वो भी उनके आचरण में करना, उस चीज के बारे में है। तो परमात्मा देखें विस्तार में कहते क्या हैं, सभी ब्राह्मण बच्चों को जन्म से ही ताज, ताज मतलब रिस्पॉन्सिबिलिटी मिलती है। क्या रिस्पॉन्सिबिलिटी है? कि आप परमात्मा के बच्चे हो, आपसे अभी कोई पाप कर्म होने नहीं चाहिए, बहुत ख्याल रखो, और आपको सबकी सेवा करनी, सबको गाइडेंस करनी, सबको दिशा दिखानी है, तो अपने आप को संभाल के रखना है, क्योंकि मैं जो करूंगा मुझे देख और भी करेंगे। तो वो ताज मिला है, तखत मिला है। तखत किस चीज़ का मिला हुआ है हमें? सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है कि हमें कभी भी परमात्मा के तखत से, परमात्मा की गोद से उतरना नहीं है। हमें हमेशा सबका ख्याल रखना, सबके बारे में सोचना, अच्छा सोचना, वो भी मिला है। जैसे एक राजा को क्या होता है, जब तखत मिलता है तो उसको रिस्पॉन्सिबिलिटीज भी मिलती हैं, और वो कभी भी अपने तखत से उतरता नहीं है, मतलब कि ऊंच सोच से, रॉयल्टी से उतरता नहीं है। तो हमें भी तखत मिला है कि हमें रॉयल सोच रखनी है परमात्मा के जैसी। फिर तिलक जन्म सिद्ध अधिकार के, तिलक मतलब कि आत्मा के स्वरूप में सोचना कि मैं एक सोल हूं, एक आत्मा हूं, उसके अनुसार मैं अगर हर चीज को देखूं तो मेरा कुछ भी नहीं है, कोई मेरा भी नहीं है। तो ना किसी से घृणा, ना नफरत, ना किसी चीज की इच्छाएं बहुत ज्यादा। तो तिलक भी मिला हुआ है।
जन्म सिद्ध अधिकार के रूप में प्राप्त होता है। जैसे हमें ये ज्ञान मिलता है, रूहानी ज्ञान स्पिरिचुअल यूनिवर्सिटी में, ब्रह्मा कुमारी में ये जब नॉलेज मिलती है तो ऑटोमेटिकली ये सारी चीज़ें के राज हमें समझ आ जाते हैं। फिर अधिकार के रूप में प्राप्त होता है। तो इस भाग्य के चमकते हुए सितारे को देखते हुए, ये एक चमकता हुआ सितारा, सितारा भी आत्मा एक सितारा है, परमात्मा भी एक सितारे है, प्रकाश है, देखते हुए अपने भाग्य और भाग्य विधाता के गुण गाते रहो। अगर हम किसी के गुण गाते हैं, जैसे कि आज इंसान भी क्या होता है, किसी एक्टर या एक्ट्रेस का या किसी व्यक्ति का फ़ैन होता है तो उसकी महिमा गाता रहता है व्यक्ति, तो उससे क्या होता है कि अंदर खुशी रहती है, एक्साइटमेंट रहती है। वैसे परमात्मा कहते हैं अगर तुम मेरे गुण गाते रहो, मेरे सच्चे गुण गाते रहो, जैसे कि परमात्मा पवित्रता का सागर है, परमात्मा कलयुग को सतयुग में परिवर्तन करने वाला सर्वशक्तिवान है, परमात्मा शक्तियों का सागर है, परमात्मा पत्थर बुद्धि वालों को पारस बुद्धि करने वाला है, परमात्मा सतचित आनंद स्वरूप है, परमात्मा ही ब्रह्मा द्वारा रचना, विष्णु द्वारा पालना और शंकर द्वारा विनाश करवाते हैं गंदी दुनिया का और अच्छी दुनिया की पालना करवाते हैं विष्णु के द्वारा। तो ये सारी चीज़ें परमात्मा की तो बहुत अनंत हैं, उनकी महिमाएँ। तो ये सारी चीज़ें अगर गुणगान करते रहो, परमात्मा शांति का सागर, प्रेम का सागर, खुशियों का सागर, मेरा सच्चा सच्चा साथी, ये गुणगान करने से हमारे अंदर खुशियाँ बढ़ती हैं। और इसी की जगह अगर आप किसी व्यक्ति को लेकर पकड़ करके पूरे दिन भर उसके बारे में बुरा सोचते रहो तो आपकी शक्तियाँ घट जाती हैं। तो परमात्मा कहते हैं अपनी, फिर कहते हैं अपनी कमजोरियों के गुण नहीं गाओ, परमात्मा के गुण गाओ और अपने भी गुण गाओ कि मेरे अंदर ये कमजोरी है, मेरे अंदर हाय मेरे से ये नहीं होता, हाय मेरे अंदर ये गलती है, मैं कब सुधरूंगा, कब सुधरूंगी। ये अपने आप को कोसना नहीं है, परमात्मा कहते हैं। होता है कभी कभी, मेरे से भी हो जाता है, लेकिन अपने आप को कोसना नहीं है, परमात्मा कहते हैं। जितना हो सके परमात्मा की याद में रहो, परमात्मा की महिमा करो। अगर अपने बारे में बुरा भी ख्याल आते हैं तो परमात्मा के बारे में तो अच्छा सोच सकते हैं ना, तो अपने अंदर शक्ति बढ़ेगी। परमात्मा भी एक आत्मा है, बाकी जैसे जो व्यक्ति लोग हैं वो भी तो एक आत्मा है, बस क्या है, शरीर है उनके पास में, परमात्मा के पास में शरीर नहीं है। तो परमात्मा भी एक चेतन शक्ति है और जो शरीरों के अंदर जो बैठी हुई आत्मा है जिनके बारे में आप अच्छा है बुरा सोचते हो, वो भी चेतना ही है। तो परमात्मा के बारे में अच्छा सोचना मतलब कि जैसे कि समझ लीजिए एक आत्मा के बारे में अच्छा सोचना। तो बाबा कहते हैं अपनी कमजोरी के गुण नहीं गाओ, भाग्य के गुण गाते रहो। मेरा भाग्य कितना ऊंचा है, परमात्मा मिल गई मुझे, परमात्मा ने मुझे बता दिया कि मैं इतना बुरा कैसे बन चुका हूँ और अभी मुझे अच्छे बनने का रास्ता भी बता दिया है परमात्मा ने। मेरी कमी कमजोरियां मुझे दिखा दी, उनको कैसे साफ करना है वो भी दिखा दिया है। इंसान तो कमी कमजोरी दिखा करके आपको गिराता है, लेकिन परमात्मा कमी कमजोरी दिखाने से पहले आपको मीठा बच्चा, अच्छा बच्चा, क्या थे तुम बच्चे पिछले जन्मों में, वो बता करके फिर बताते हैं आप क्या बन चुके हो। तो पहले तो ये पता चलता कि अरे मैं वो ऐसा था, अब ये क्या बन गया, मुझे वैसे वैसे ही बनना है। फिर बाबा कहते हैं गाय भाग्य के गुण गाते रहो, प्रश्नों से पार रहो, तब सदा प्रसन्नचित्त रहने का वरदान प्राप्त होगा।
प्रश्न कब आते हैं? जब हमें डाउट होता है अपने ऊपर भी और परमात्मा के द्वारा दिए हुए ज्ञान के ऊपर भी। परमात्मा कहते हैं, तब क्या आते हैं? शंका आती है। शंका आती है, डाउट आता है और जो प्रसन्नता थी वो भी खत्म हो जाती है। फिर दूसरों को भी सहज ही प्रसन्न कर सकेंगे। खुद अगर प्रसन्न रहेंगे, अगर खुद के बारे में बुरा सोचते रहेंगे और के बारे में बुरा सोचते रहेंगे, ना कि हम परमात्मा के बारे में अच्छा सोचें और अपने बारे में अच्छा सोचें, तो ना खुद प्रसन्न रहेंगे ना औरों को प्रसन्न कर पाएंगे। खुद भी दुखी होंगे, औरों को भी दुखी करेंगे। सोचिएगा इसके बारे में। कभी अगर आपका मूड ऑफ हो तो आप सोच लीजिएगा कि आपको क्या चीज़ की स्मृति है, औरों की कमी कमजोरियों के बारे में कि अपनी अच्छाइयों के बारे में और परमात्मा के गुण गा रहे हो आप। तो आज के ये ईश्वरीय वरदान, अगर आप ये प्रैक्टिस कर सकते हो और कर रहे हो तो उसको ज़रूर कमेंट में डालिएगा। और आपका दिन शुभ हो, आप सुखी रहें, स्वस्थ रहें। ओम शांति।